Brought to you by 5paisa.com. Investing made easy and rewarding. Download the app now.
अब पैकेट वाला दही, पनीर, लस्सी, छाछ, पापड़ और शहद के लिए ज्यादा कीमत चुकानी पड़ेगी। इसके अलावा सस्ते होटल के कमरे भी महंगे हो जाएंगे। हजार रुपए तक पर डे किराए पर मिलने वाले होटल के कमरों पर अब 12 फीसदी जीएसटी चुकाना होगा। केंद्रीय वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman की अध्यक्षता वाली GST Council की बैठक Chandigarh में हुई। इस बैठक में मंगलवार यानी कि 28 जून को कई चीजों को जीएसटी के दायरे में लाया गया है। GST Council में राज्यों के वित्त मंत्री शामिल हैं। GST Council की 29 जून को भी बैठक जारी है। आज कैसीनो, ऑनलाइन गेमिंग पर 28 फीसदी जीएसटी लगाने जैसे महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा होने की संभावना है। छत्तीसगढ़ जैसे गैर बीजेपी शासित राज्य जीएसटी क्षतिपूर्ति व्यवस्था को पांच साल के लिए बढ़ाने या राजस्व में राज्यों की हिस्सेदारी मौजूदा 50 फीसदी से बढ़ाकर 70 से 80 फीसदी करने की मांग कर रही हैं। जीएसटी प्रणाली में सुधार पर भी राज्यों के वित्त मंत्रियों की रिपोर्ट को मंजूरी दी गई। आइए जानते हैं कि कौन-कौन सी चीजें महंगी होने वाली हैं। डिब्बा बंद दही, पनीर, शहद, मांस जो कि फ्रोजन ना हो, मछली, सूखा मखाना, सोयाबीन, मटर जैसे उत्पाद, गेहूं और अन्य अनाज, गेहूं का आटा, मूरी, गुड़, सभी वस्तुएं और जैविक खाद पर अब पाँच फीसदी जीएसटी चुकाना होगा। वहीं खुले में बिकने वाले बिना ब्रांड वाले उत्पादों पर जीएसटी छूट जारी रहेगी। हजार रुपए प्रतिदिन से कम किराए वाले होटल कमरों पर 12 फीसदी की दर से जीएसटी लगाने की सिफारिश की गई है। फिलहाल हजार रुपए तक के होटल के कमरों पर कोई टैक्स नहीं लगता है। चेक जारी करने पर बैंकों द्वारा लिए जाने वाले शुल्क पर 18 फीसदी जीएसटी लगेगा। एटलस समेत नक्शे यानी मैप और चार्ट पर 12 फीसदी जीएसटी लगेगा। जीएसटी परिषद ने खाद्य तेल, कोयला, LED lamp, printing, drawing ink, readymade leather और सौर बिजली हीटर समेत कई उत्पादों पर अधिक टैक्स लगाने की सिफारिश की है। शुक्रिया।